Hello friends, आज हम लोग बना रहे हैं मीठी चटनी, जो कचौड़ी, पकौड़े, समोसे, पूड़ी किसी के साथ भी आप कैरी कर सकते हैं। तो आइए आज हम लोग बनाते हैं मीठी चटनी। बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही यम्मी बनती है। इसको कुकर में डाल देंगे और इसे पानी डाल के कुकर बंद करके और इसे एक सीटी आने देंगे, फिर धीमा करके थोड़ा देर और पका लेंगे दस मिनट तक। तो अपने आप ठंडा होने देंगे। तो देखिए पूरी तरह ठंडा हो चुका है। अब इसे खोल लेते हैं और इसके छिलके हटा लेंगे फ्रेंड, पूरा टमाटर निकाल लेते हैं और उसको छील लेते हैं। तो सारे टमाटर ठंडे हो जाए तो अच्छे से उसको छील लेंगे, फिर ग्राइंडर जार में डाल के इसको स्मूदी सा पेस्ट बना लेंगे। तो देखिए हम लोगों ने स्मूदी सा पेस्ट बना लिया। अब इसको छन्ने, एक छन्ना लेंगे इस तरह से जाली वाली, उसमें डाल के इसको छान लेंगे, जिससे छानने से इसके मोटे, इसमें जो बीज वगैरह होंगे, मोटे खुज्जे रह गए होंगे, वो सारे छन जाएँगे, हमको, हम लोगों को एक स्मूदी सी पेस्ट मिल जाएगी। तो देखिए हम लोग को एकदम स्मूदी सी पेस्ट मिल गई है। आइए अब इसकी हम लोग बनाते हैं यम्मी सी चटनी। देखिए कितनी अच्छी सी पेस्ट हम लोग को मिल गई है। तो अब हम लोग बनाते हैं चटनी। उसके लिए हम लोग बनाए रखेंगे फ्रेंड, गैस जलाएंगे, कढ़ाई रखेंगे, कढ़ाई गर्म हो चुकी है, उसमें डालेंगे एक चम्मच देसी घी, एक से डेढ़ चम्मच जैसा टमाटर हो उस हिसाब से हमने आधा किलो टमाटर का चटनी बनाया है। तो उसमें डाल, घी गर्म हो चुका है, अब उसमें डालेंगे जीरा, जीरा चटक जाएगा तो इस पेस्ट को उसमें डाल देंगे। और इसको, इस पेस्ट को डालने के बाद अब इसमें डाल दे रहे हैं गुड़। तो गुड़ जिस हिसाब से हम, हमारा आधा किलो टमाटर है उसी हिसाब से हम इसमें आधा गुड़ डालेंगे, थोड़ी चीनी डालेंगे, चार पाँच चम्मच चीनी डाल दे रहे हैं और आधी गुड़ डाल देंगे। गुड़ हमारी बड़ी गुड़ थी तो इसमें आधा गुड़ हमने डाला है। तो देखिए इसमें आधा गुड़ डाल दिए। अब इसमें चार से पाँच चम्मच हम चीनी डाल देंगे और चीनी डाल करके इसको तब तक पकाएंगे फ्रेंड्स जब तक पूरी अच्छी तरह से पक ना जाए, पूरी पानी सूख ना जाए इसकी। तो इसको तब तक हम लोग पकाते हैं। तो देखिए सारी चीज़ों को अच्छे से मिला के लगातार इसको चलाते हुए हम लोग पकाएंगे। और उसमें डाल देते हैं मिर्चा पाउडर, भुना जीरा पाउडर, भुना धनिया पाउडर, मिर्चा है, जीरा और काली मिर्च पाउडर, सारी चीज़ों को डाल के, मसाले को डाल के और काला नमक और अभी <clears throat> अच्छे से डाल के सारे मसाले को मिला करके इसको लगा लगातार चलाते हुए धीमी आंच पर पकने देंगे। खूब पक जाएगा। जब इसकी पानी पूरी तरह से सूख जाएगी तब तक इस चटनी को हम लोग पकाएंगे। जब पक के तैयार हो जाएगा, पक चुका है, अब इसमें डाल देते हैं नमक, क्योंकि ये चटनी खट्टी मीठी सी बन के तैयार होगी। इसको समोसे, पकौड़े, कचौड़े किसी के साथ भी फ्रेंड कैरी किया जा सकता है। तो देखिए हमारी चटनी बन चुकी है, पूरी बन चुकी है, इसे पानी पूरी तरह सूख चुकी है। चटनी को चेक करने के लिए किसी भी प्लेट पर रखिए, अगर चटनी वहाँ से अगर स्लिप नहीं कर रही है तो चटनी तैयार समझिए। तो देखिए चटनी बन चुकी है। अब इसको हम एक बाउल में निकाल के आप लोगों को दिखाते हैं। तो देखिए कितनी यम्मी सी डिलीशियस सी चटनी बन के तैयार हो चुकी है फ्रेंड। बहुत ही टेस्टी होती है फ्रेंड। इस तरह बना के चटनी आप इसको स्टोर कर सकते हैं, महीनों तक खाया जा सकता है। और हम जब भी आपको ज़रूरत पड़े पूड़ी, पराठे, कचौड़े, पकौड़े किसी के साथ भी इसे कैरी कीजिए, बहुत ही टेस्टी होती है। ऐसे भी आप रोटी, दाल, चावल के साथ भी इसे खा सकते हैं। तो इस तरह से बनाइए फ्रेंड यम्मी सी मीठी टमाटर की मीठी चटनी, बहुत ही टेस्टी होती है फ्रेंड। इस तरह से खाने का स्वाद दुगना हो जाता है। तो इस तरह से बनाइए। विंटर में खूब टमाटर आ रहे हैं भर भर के, देसी टमाटर, और बहुत अच्छे चटनी इसके बन के तैयार होते हैं फ्रेंड। बहुत अमेजिंग चटनी इसकी होती है। फ्रेंड, अगर वीडियो पसंद है, Like share subscribe करना बिल्कुल मत।